जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस करा हुआ था कि हम लोग जो है LL.M के अलग-अलग टॉप यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस एग्जामिनेशन को के जो पेपर है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन का जो सिलेबस है, उसको हम लोग देखेंगे। तो आज इसी सीरीज़ में आज मेरा तीसरा वीडियो आप लोगों के सामने आ रहा है, जो कि national law university delhi का LL.M 2014 का पेपर है। तो इसमें देखिए जो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, बिना टाइम वेस्ट किए हुए मैं आप लोगों के साथ शुरू करता हूँ। जो पहला क्वेश्चन इसका दे रखा हुआ है, पहला क्वेश्चन ये है, the directive principle of state policy under the constitution of India aim at creating, क्या करता है? सेकुलर सोसाइटी को, कास्टलेस सोसाइटी को, वेलफेयर स्टेट को या इंडस्ट्रियल स्टेट को। तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल बेसिकली वो होते हैं जो गवर्नमेंट को डायरेक्ट करते हैं अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस या जो है कमांड करने के लिए। ये इसको लेके कोर्ट भी नहीं जा सकते आप लोग, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। तो इसका option number C is right, welfare state चाहती है। डायरेक्टिव प्रिंसिपल यही चाहते हैं कि सोसाइटी जो है हमारी एक आदर्श समाज बने, आदर्श समाज स्थापित हो। अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In India the governor of the state retires at the age. अब गवर्नर की एज क्या होनी चाहिए? क्या 60 साल है, 62 साल है, 65 साल है? तो गवर्नर की एज को लेके बेसिकली माय डियर फ्रेंड्स कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, क्योंकि एक तरीके से पॉलिटिकल पद है। यहाँ पे जिस पार्टी की सरकार आती है वो अपना गवर्नर नियुक्त कर देती है। तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब तीसरे क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। तीसरा क्वेश्चन पूछ रहा है, which one of the following schedules of constitution of India takes away the judicial review of the court. Judicial review के मामले से रिलेटेड कौन सा सेक्शन इसमें से होने वाला है? क्या सेक्शन, अ, शेड्यूल जो है सेवेंथ होगा, या शेड्यूल एट्थ होगा, या शेड्यूल नाइन्थ होगा, या शेड्यूल टेंथ होगा? तो इसमें जो ऑप्शन करेक्ट होगा आप लोगों को my dear friends, that is C, यानी कि schedule ninth takes the judicial review away. ठीक है, ये करेक्ट होगा इसमें। Now come to the question number fourth. Question number fourth ये पूछ रहा है, who decides in the parliament whether a bill is money bill. अब पार्लियामेंट में कौन डिसाइड करता है कि कोई बिल मनी बिल है या नहीं है? क्या जो है स्पीकर ऑफ लोकसभा डिसाइड करता है, या जो है चेयरमैन ऑफ राज्यसभा, या प्रेसिडेंट, या मिनिस्टर? तो इसका ऑप्शन होगा ए करेक्ट, यानी कि speaker of Lok Sabha decides money bill है कोई बिल या नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर जो फिफ्थ है वो पूछ रहा है हमसे कि constituent, constitution of India describes India as a federation, quasi federation या जो है कोऑपरेटिव फेडरेशन। तो यूनियन ऑफ स्टेट है हमारा ना, यूनियन गवर्नमेंट फॉर्म होती है तो यूनियन ऑफ स्टेट है। तो option number D is right for this. Now come to the question number six. Question number six कहता है Under the Constitution of India the entire executive power of union is vested in. Union की एंटायर पावर किसके अंदर होती है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के या प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के, यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के या पार्लियामेंट के? तो मेरे दोस्तों, जो हम लोग कहते हैं ना कि गजट देखते हो, कोई ऑफिशियल गजट आता है, कोई लॉ आता है, तो किसके नाम पे आता है? राष्ट्रपति महोदय के नाम पे आता है। तो सारी पावर किसके हाथ है? राष्ट्रपति महोदय के हाथ है। हालांकि वो नॉमिनेटेड हेड है, ठीक है, लेकिन उनके बिहाफ पे ही सारी चीज़ें प्रधानमंत्री महोदय करते हैं। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। जो अगला क्वेश्चन हमारा ये है, एट्थ क्वेश्चन, सॉरी, अगला क्वेश्चन हमारा जो होगा वो सेवेंथ क्वेश्चन होगा कि a person who administers the oath of the office of the president in India. क्या प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट की ओथ कराते हैं या लोकसभा स्पीकर कराते हैं या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कराते हैं या अटॉर्नी जनरल कराते हैं? तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट होगा। सी में बताया गया है कि जो प्राइम, जो प्रेसिडेंट होते हैं, प्रेसिडेंट की ओथ कराते हैं कौन? प्रेसिडेंट की ओथ कराते हैं राष्ट्रपति महोदय। प्राइम मिनिस्टर की कराते हैं कौन? प्रधान जो है प्रधानमंत्री जी की ओथ कौन कराने वाला है? प्रधानमंत्री की जो ओथ कराता है वो राष्ट्रपति महोदय कराते हैं। The three type of justice referred in preamble of the constitution. तीन तरीके के जस्टिस की बात करी गई है कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे। पहला ऑप्शन है इकोनॉमिक, पॉलिटिकल एंड सोशल। दूसरा ऑप्शन है economic, social and religious, economic, religious and political. फिर फोर्थ ऑप्शन है पॉलिटिकल, सोशल एंड रिलीजियस। तो माय डियर फ्रेंड्स, इसका आंसर ए होने वाला है। जो हमारी प्रियम्बल बताती है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तीन तरीके के जो जस्टिस देगा, वो इकोनॉमिक बेसिस पे देगा, पॉलिटिकल बेसिस पे देगा, सोशल बेसिस पे देगा, तभी तो सामाजिक समरसता स्थापित होने वाली है। नाइन्थ क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। जो नाइन्थ क्वेश्चन हमारा है, नाइन्थ क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि a member of the state assembly can be disqualified. Member of state assembly को डिस्क्वालीफाई कौन कर सकता है या उसकी सदस्यता को कौन छीन सकता है? या गवर्नर छीन सकता है, governor in the consultation with election commission, या इलेक्शन कमीशन, या governor on the advice of chief minister. Chief minister सदस्यता छीनवा नहीं सकते हैं, आपको पता होना चाहिए। चाहे सदस्यता हटाने के लिए एक अलग कानून होता है, दल बदल दसवें अधिनियम में बताया गया है, अगर कोई पार्टी से दूसरे मिल जाता है तो। लेकिन यहाँ पे जो ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होने वाला है माय डियर फ्रेंड्स, क्योंकि गवर्नर के कंसल्टेशन पे इलेक्शन कमीशन किसी की सदस्यता को रद्द करता है। अब हम लोग आते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टेंथ पे। The Supreme Court of India to the exclusion of any other court has jurisdiction in any dispute between. अब Supreme Court of India से रिलेटेड ये जो मामला है, इसमें कौन सा ऑप्शन सही होने वाला है? The government of India and one or more states, the government of India and citizens, the government of India and any foreign state, या foreign government, the government of India and non citizens. तो इसमें पहला ऑप्शन करेक्ट होने वाला है, A is the right answer for this question number tenth. Now come to the question number tenth. Question number tenth पे आते हैं, who seeks the advisory opinion of the Supreme Court of India. Supreme Court of India के ओपिनियन को कौन लेता है? क्या प्राइम मिनिस्टर जी लेते हैं या प्रेसिडेंट लेते हैं, the union of law minister या अटॉर्नी जनरल? तो इसमें क्या आंसर सही होने वाला है? इसमें सही होगा प्रेसिडेंट, क्योंकि सारी चीज़ें प्रेसिडेंट के बिहाफ पे होती हैं, प्रधानमंत्री के बिहाफ पे नहीं होती हैं। हमें पता होना चाहिए देश में जो भी गजट निकलेगा, कॉन्ट्रैक्ट निकलेगा, वो राष्ट्रपति महोदय के नाम पे निकलता है, जैसे स्टेट में गवर्नर के नाम पे निकलता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पे आते हैं, which of the following statement with respect to public interest litigation is correct. अब इसमें पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा पीआईएल से related. Only an aggrieved party can approach the court of law to seek redressal of grievances. ऐसा बिल्कुल नहीं है, किसी के बिहाफ पे कोई भी कोर्ट जा सकता है। Option number B, one can seek the legal remedy before Supreme Court of India only, गलत है। High Court में हम जाते हैं और Supreme Court में जाते हैं, ठीक है, दो सेक्शंस के तहत जाते हैं, बत्तीस और दो सौ छब्बीस। दो सौ छब्बीस में हम लोग कहाँ जाते हैं? High Court में जाते हैं रेमेडी लेने के लिए पीआईएल के थ्रू, और Supreme Court में कैसे जाते हैं? थर्टी टू, आर्टिकल थर्टी टू के तहत जाते हैं। अब इसका जो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी, वो करेक्ट होगा। वो बता रहा है any public spirited can speak, can seek this remedy. तो कोई भी आदमी जो चाहे किसी को रेमेडी दिलाना, वो कोर्ट अप्रोच कर सकता है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं। The parliamentary committee which scrutinizes the appropriation accounts of the government of India and report of the Comptroller and Auditor General is Estimates Committee, Public Accounts Committee, General Purpose Committee या Joint Committee on Office of Profit. तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट थर्टींथ का, कि पब्लिक अकाउंट कमेटी जो होती है वो जो है कंट्रोलर ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट से रिलेटेड है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ पे आते हैं। जो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ पूछ रहा है, which one of the following constitutional amendment led to the constitution of administrative tribunal in India. Question number fourteenth आता है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट या ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट या ट्वेंटी सेवेंथ अमेंडमेंट या फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट। दो जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आया था एडमिनिस्ट्रेटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल से रिलेटेड, वो दोस्तों था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में था, और उसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा फोर्टीन्थ क्वेश्चन का। अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन यानी कि फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टींथ क्वेश्चन में पूछा गया the president shall constitute the finance commission every, कब करता है फाइनेंस कमीशन का टेन्योर बता रहा है। तो इसमें पूछा गया क्या फाइव ईयर या अर्लियर, या फोर ईयर या अर्लियर, सेवन ईयर या अर्लियर या थ्री ईयर अर्लियर। तो पहला ऑप्शन यानी ए, पाँच साल पे फाइनेंस कमीशन या उससे पहले की डिटेल्स हो सकती हैं।
अब देखिए अगला क्वेश्चन आ रहा है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन्थ। इसमें the amendment to the constitution of India may be introduced in Lok Sabha and legislative state, Lok Sabha, Rajya Sabha and legislative assemblies of India, Lok Sabha and Rajya Sabha only और, और लोकसभा। तो देखिए सेंटर से रिलेटेड जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन बनेंगे वो आपको स्टेट असेंबली में करने की ज़रूरत नहीं है, लेजिस्लेटिव असेंबली में करने की ज़रूरत नहीं है। अगर खाली लोकसभा में करते हो तो भी इनवैलिड है, खाली राज्यसभा में करते हो तो भी इनवैलिड होता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा कि लोकसभा या और राज्यसभा दोनों में ही आप करोगे अमेंडमेंट से रिलेटेड, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से रिलेटेड, और आप कहीं कुछ भी नहीं कर पाओगे। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग सेवनटीन्थ पे आते हैं। Which one of the following office was not created by the constitution? कौन सा ऑफिस जो है कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू नहीं क्रिएट किया गया था? कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल का। अरे भाई साहब, कैग साहब तो बहुत एक कॉन्स्टिट्यूशनल पद है, बहुत बड़ा पद है। और उसके बाद इलेक्शन कमीशन भी कॉन्स्टिट्यूशनल पद है क्योंकि सरकार नियुक्ति करती है सब कुछ। उसके बाद क्या प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमिश्नल कमीशन जो है किसी, अ, जो है क्रिएट नहीं किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी होगा। बाकी आपको पता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए अलग से सेक्शन है, वो आपको जो है आगे की वीडियोस में मैं बताता रहूँगा। अब ऑप्शन नंबर एटीन्थ पे हम आते हैं। एटीन्थ पूछता है the president of India enjoys the right to return with respect to both money and the non money bill, only money bill या only non money bill, none of the above. Eighteenth question का जो आंसर होगा ओनली नॉन मनी बिल्स को ही रिटर्न करा जा सकता है, money bill can not be return और रिफ्यूट। अब क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ पे आते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ ये पूछता है universal audit franchise was for the first time introduced in India. Universal audit franchise India में कब पहली बार इंट्रोड्यूस होती है? तो क्या under government of India act 1935? बिल्कुल नहीं। अंडर द इंडिपेंडेंस एक्ट? बिल्कुल नहीं। अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, ये सही ऑप्शन होगा। Option number C is right for this my dear friends, so take it and learn it. अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 पूछ रहा है under the government of India act 1935, under the government, uh, act of, uh, India 1935, the total number of ministers including prime minister in the council shall not exceed. Question number 20 का आंसर क्या होगा? क्या 15%, क्या 10% या 20% तो या 12%? तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होने वाला है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। तो B is the right answer. 10% था, सॉरी, आ, 10% था और आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे। 21 ये पूछ रहा है which of the following is not law properly so called according to Austin. Austin के हिसाब से लॉस प्रॉपरली सो कॉल्ड क्या कॉन्सेप्ट हुआ था? क्या Indian Penal Code, Constitution of India, Copyright Act या एनडीपीएस? तो यहाँ पे आंसर होगा बी नंबर, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर आते हैं 22 पे। 22 में ये पूछ रहा है the Hart Fuller debate discussed. Hart Fuller की जो डिबेट थी वो किस पे डिस्कस हुई थी? Validity of Nazi laws, morality of Hiroshima Nagasaki bombing, morality of Holocaust, law making in federal. तो इसका राइट आंसर होने वाला है क्वेश्चन नंबर 22 का पहला, जो ऑस्टिन पुलर का जो डिस्कशन था, डिबेट था, वो वैलिडिटी ऑफ नाजी लॉ का रिलेटेड था। अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 ये है the positivist school postulates. Question number 23, law and morality are synonyms, law and morality are necessarily interconnected, law and morality are not necessarily interconnected, there is no relation between law and morality. तो इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, law and morality are not necessarily interconnected. तो C option is right my dear friends. Accord अब देखिए क्वेश्चन नंबर 24 पे आते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 24 जो पूछ रहा है हमारा कि according to the natural law of theory is 24 an unjust law is not law, कि जिसमें सब लोग इक्वल नहीं हो और सब कुछ हो, तो वो क्या है? Unjust law is not good law, unjust law should not be obeyed, unjust law is a law. तो इसका 24वें का जो आंसर होगा पहला होगा, यानी कि ए होगा। सब एक जैसा दिखता है लेकिन unjust law is not law, ये एकदम सही आंसर इसके लिए होने वाला है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ बढ़ते हैं। 25 क्वेश्चन पूछ रहा है which of the following school is the most anti conscientious. अब which of the following is most anti conscientious, 25 number question का जो आंसर होने वाला है वो आंसर होने वाला है क्या बताइए? एक्सक्लूसिव पॉजिटिविज्म, इंक्लूसिव पॉजिटिविज्म या क्रिटिकल थ्योरी लॉ या नेचुरल लॉ। तो इसका आंसर होगा D, that is natural law. All right my dear friends, so I have not kept my phone on flight mode, keep it so that किसी का फोन ऑन ना आए।
ठीक है, अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब क्वेश्चन नंबर हमारा है 25, हम लोग कवर कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 26 पे आते हैं। गुरद्रोम, Grundnorm is the concept related to 26 का कार्ल सेवनी, रॉबर्टा अंगर, हांस केल्सन या जोसेफ राज। तो इसमें आंसर होने वाला है सी, यानी कि Carl Hans Kelsen. Answer number C is right in this. अब ट्वेंटी सेवेंथ पे आइए। ट्वेंटी सेवेंथ क्या पूछती है? एक्सक्लूसिव पॉजिटिविज्म और हार्ड पॉजिटिव, पॉजिटिविज्म असर्ट दैट। अब इसका होगा the rules of adjudication are intermediate, secondary rules are legislative, rules of adjudication has minimum content of morality, rule of recognition has no element of morality. तो सत्ताईसवें का आंसर जो होगा, सत्ताईसवें का आंसर होगा डी, यानी कि rule of recognition has no element of morality. Exclusive positivism और हार्ड पॉजिटिविज्म को एसर्ट यही करता है। अब क्वेश्चन नंबर 28 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 28 ये पूछ रहा है which of these is positive critic of the natural law of theory. Natural law is of divine origin, natural law is unclear, natural law is, uh, law encourages anarchy, natural law is immoral. तो आंसर नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर 28 का क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 28 का सी होगा, यानी कि इट विल क्रिएट एनार्की। ठीक, क्रिटिक था इसका। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ पे आइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ ये कह रहा है the Delhi high court in Naz Foundation case supported which of the following relationship between law and morality. Question number twenty ninth का क्या होगा? Enforcement of public morality is subject to fundamental right, criminal law can enforce public morality, criminal law must enforce public morality, constitutional morality requires enforcement of public morality. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ का ए ऑप्शन सही होगा, enforcement of public morality is subject to fundamental rights. तो answer number A is right over here मेरे दोस्तों। अब क्वेश्चन नंबर 30 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 30 ये पूछ रहा है which of the following is a compilation of John Austin lectures. Prerogative state explained, province of jurisprudence determined, providence of jurisprudence, ठीक है, प्रोसिबिलिटी, इसका ऑप्शन नंबर थर्टीएथ का होगा बी, यानी कि प्रोविंस ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस डिटरमाइंड। 31 पे आइए, which of these, uh, is not source of law, कौन इसमें से सोर्स ऑफ लॉ है? हम जानते हैं कि कस्टम्स जो होती हैं लॉ को बनाने में, निर्धारित करने में मदद करती हैं। कोई भी लॉ बनाया जाता है तो कस्टम्स को ध्यान में रखा जाता है। लेजिस्लेशन लॉ बनाता है। Obiter dicta is also helpful in making law. Foreign statutes जो होती हैं हमारे इंटरनल लॉ को बनाने में हेल्पफुल नहीं करती हैं। तो 31 का जो ऑप्शन नंबर डी है वो करेक्ट होगा। अब अगले पे आइए, which of these statement is true in utilitarianism? UT, okay, अब आते हैं 32 का ऑप्शन, 32 का ए ऑप्शन करेक्ट होगा, principle of utility is of morality. Option number A is right for this. Now come to the question number 33. Oliver Wendell Holmes famous bad man theory of laws is accepted, uh, as valid only. Critical legal theory में, critical race theory में, American legal realism में, Scandinavian realism में, किसमें है ये? 33 का जो ऑप्शन होगा वो सी करेक्ट होगा, अमेरिकन लीगल रियलिज्म। अब थर्टी फोर्थ पे आइए। थर्टी फोर्थ में which of the following is not one of the Fuller's desiderata. Thirty fourth का जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो सी होगा, specificity. Okay, C answer is right over here. Which of the following is asserted by positivist? Positivist. Law should be obeyed because it is enacted by sovereign. Law enacted by sovereign is always moral. Law enacted by sovereign is always immoral. Obligation to obey law is separate moral in inquiry unrelated to validity of law. तो 35 का जो ऑप्शन आपका करेक्ट होने वाला है वो डी होगा। तो tick this answer. Now come to the question number twenty thirty six. 36 में पूछ रहा है according to the historical source what is the source of law. Option number A सही होगा या बी लैंग्वेज सही होगा या कस्टम सही होगा या ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो 36 का जो ऑप्शन आपका करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा, इसलिए ए को आप लोग टिक करें, पढ़ें। अब क्वेश्चन नंबर 37 में आते हैं। कॉन्टिन्यूस बोलने में क्या होता है, कफ होने लगती है, खांसने लगते हैं, but it's okay, I can bear this much pain for you guys. अब क्वेश्चन नंबर 37 पे आते हैं। Which of the following theories was not a supporter of codification of laws. इनमें से कौन सी थ्योरी कोडिफिकेशन ऑफ लॉस को नहीं करती है? कौन सी थ्योरी नहीं करती है my dear gentleman, my dear friends? वो ये नहीं करती है कि डी ऑप्शन है कार्ल सेवनी की थ्योरी। ज़्यादा ऑप्शंस मैंने पढ़े नहीं, डी नहीं करती है। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग 38 पे। 38 पे पूछ रहा है, गलती से स्क्रीनशॉट हो जाता है। 38 में पूछ रहा है which of these school does not justify fundamental right in the constitution? Natural law, UT, utilitarianism या पॉजिटिज्म या सोशल, सोशोलॉजिकल स्कूल। 38 का ऑप्शन नंबर बी होगा करेक्ट, तो इसको आप लोग टिक कर लो। अब क्वेश्चन नंबर 39 पे आते हैं। The social contract theory explain social sources of laws या consequences of an organised society, origin of state, customary laws. तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा, ये ओरिजिन ऑफ स्टेट का कॉन्सेप्ट होगा। ठीक है, सो करेक्टेड। क्वेश्चन नंबर हम लोग आते हैं 40 पे आ रहे हैं my dear friends, come to the question number 40। Which of the following statement is not true of legal personality? Legal person is capable of holding both right and duties, ये एकदम सही होगा। Corporation is a legal person, company एक लीगल पर्सन है, ये हम सब जानते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। Temple deity can be a legal person, it is also correct. A fetus can not be a legal person, क्योंकि वो पेट में है, उसका अभी एग्जिस्टेंस नहीं हुआ है, इसलिए वो लीगल पर्सन नहीं है। तो option number D is correct over here. Tort word is from which language? हम सब जानते हैं टॉर्ट कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है। टॉर्ट फ्रेंच लैंग्वेज से ओरिजिनेट हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है। Tort is basically derived from the word tortum which means twisted. Okay, अब क्वेश्चन नंबर 42 पे आइए मित्रों। क्वेश्चन नंबर 42 पूछ रहा है टॉर्ट इज क्या है, टॉर्ट क्या है? टॉर्ट इज सिविल रॉन्ग है, ये सबको पता होगा। Answer number A is absolutely correct for this. ठीक है, damages suffered due to tortious act is redressed by claim of 43 पे क्या liquidated damages, unliquidated damages, liquidated damages as well as unliquidated damages, restorable damages. तो ऑप्शन नंबर 43 का बी होगा, अनलिक्विडेटेड डैमेजेस से रिलेटेड है। Okay, option number B is right for this. आप आइए क्वेश्चन नंबर 44 पे, which of the following is not a valid defence in tort? Valid defence नहीं है टॉर्ट में, इनमें से कौन सा? Volenti non fit injuria, vis major, sanctity not fit injuria consent. Forty fourth का जो आंसर होगा answer number C is right my dear friends, take this. Now come to the question number 45. 45 पूछ रहा है the principle of ubi jus ibi remedium was recognised in Winterbottom versus Wright, Champen versus Pickersgill, Apse versus White या राइसलैंड बनाम फ्लेचर्स के केस में। राइसलैंड बनाम फ्लेचर का केस जो था बहुत तगड़ा था, उसको पढ़ लेना, लेकिन इसमें जो ऑप्शन का होगा वो करेक्ट होगा option number C. What is the, the maxim, option number four, sorry question number 46 पे आइए। The maxim res ipsa loquitur is rule of law, rule of procedure, rule of evidence या रूल ऑफ नेग्लिजेंस। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा 46 का करेक्ट, रूल ऑफ एविडेंस, यानी कि option number C is right. Now come to the question number 47। Question number 47 ये पूछ रहा है for an act in torts there should be violation of legal right, damages should have occurred to plaintiff whether there is violation of legal right or not, violation of right is essential या none of the above. तो 47th में क्या होता है, there should be violation of legal right, तभी टॉर्ट होता है। किसी के आप लीगल राइट को वॉयलेट कर रहे हो, जैसे रास्ता नहीं दे रहे हो या कुछ कर रहे हो, तो option number A is correct for this. या किसी की प्रॉपर्टी में ट्रेसपास कर रहे हो, that is also a tort. अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पे। Mental condition of the wrong doer at the time of work doing is relevant in all torts, relevant to tort based on fault, relevant in tort based on strict liability, not relevant in tortious liability. 48th, mental condition wrong doer at the time of working doing is क्या होगा, relevant to tort based on the fault. Option number B is right for this my dear दोस्तों। अब आइए 49 क्वेश्चन पे आते हैं। 49th क्वेश्चन पूछ रहा है the rule of no faulty liability signifies rule of strict liability, rule of vicarious liability, rule of singular liability, rule of legal liability. तो इसमें जो ऑप्शन करेक्ट होगा, ऑप्शन होगा करेक्ट ए, यानी कि रूल ऑफ स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी। अब उसमें अगले क्वेश्चन पे आइए। Indian Supreme Court formulated the rule of absolute liability in MC Mehta versus Union of India, Town Area Committee versus Prabhudayal, Vishnudutt case या Pagadala versus commissioner of Nellore municipality. तो ऑप्शन इसमें जो पचासवें का करेक्ट होगा MC Mehta versus Union of India. MC Mehta ji ने बहुत सारे केसेस करे हैं, थका दिया है पढ़ पढ़ के इन्होंने, बाकी ही वॉज लेजेंड। ठीक है। Act of God is a valid defence to rule the strict liability that signifies An act of supernatural powers, an act of religious person, an act of religious institution, an act of the state. तो 51 का आंसर होगा करेक्ट, ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा 51 का, an act of supernatural powers. Okay my dear दोस्तों, this is correct. All right, now come to the question number question number 52 पे आइए। When one person is held liable for the wrongful act of other, it is called vicarious liability, group liability, tough liability या जनरल लायबिलिटी। 52 का आंसर होने वाला है बी, आंसर सॉरी आंसर होने वाला ए, यानी कि विकेरियस लायबिलिटी। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 53 पे आते हैं। Respondent superior means let the principal be liable, let the servant be liable, let none of them be liable. क्या होगा? 53 का आंसर ये होगा, let the principal be liable. Respondent superior, superior हो तो लाइबिलिटी तो लेनी ही पड़ेगी ना। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे। The the maxim qui facit per alium facit per means क्या होगा? He who does an act through another is deemed in law to do himself. He who acts negligently is deemed as wrongdoer in the law. He who violated the right other right of others must pay further. He who injuries others directly or indirectly must pay. इसका आंसर क्या होगा? फिफ्टी फोर्थ का आंसर करेक्ट होगा ए नंबर वाला। ओके, अब अगले क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन नंबर 55 पे। क्वेश्चन नंबर 55 पूछ रहा है Which of the following statement is true? Doctrine of common employment is applicable in India as well as in England. Doctrine of common employment is applicable in India but not in England. Doctrine of common doctrine of common employment is applicable in England, not in India. It is not applica-, it is applicable neither in England nor in India. बताइए इसका क्या करेक्ट आंसर होने वाला है। 55 का जो मित्रों करेक्ट आंसर होगा वो डी होगा। डी ये है, पूरी तरीके से देख लीजिए आप। डी बता रहा है कि it is applicable neither in England nor in India but is of historical importance only. Question number 56 पे आइए। क्वेश्चन नंबर छप्पन, फिफ्टी सिक्स, यानी कि in Indian legal system there is a separate act to deal with the state liability for tortious act of its servants. There is no separate statutory provision of state liability. It is enriched, enshrined in Article 300 of the Constitution. Article 244 deals with the state liability. Article 300 with the liability of the center. There is no provision regarding the state of the for the Tortious Act. Answer number B correct होगा. There is no separate statutory provision for on the state liability. Okay, B option is right for this. So now come to the question number 57. 57 question, the nature of the joint tortfeasor's liability. Joint, several, joint and several, joint but not several. 57 का आंसर सही होगा सी, जॉइंट एंड सेवरल। अब क्वेश्चन नंबर 58 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 58 ये पूछ रहा है under the Indian law libel is actionable per se, slander is actionable per se, libel and slander are actionable per se, none of these. 58 का ऑप्शन जो होगा वो सी करेक्ट होगा, libel and slander are actionable per se. Fair comment is recognized defense against a suit of for defamation. It is essential that 59th का ऑप्शन डी होगा, इनमें से कोई नहीं। 59th का ऑप्शन डी होगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, सॉरी माफ करना, ऑल ऑफ अबव मैंने ऊपर का गलती से पढ़ लिया, इसका 59th का ऑप्शन डी करेक्ट है, all of above. A comment must be fair, it is a mat matter commented upon must be public interest, it is an expression of opinion rather than assertion of fact. ये करेक्ट होगा। Now come to the question number 60. Question number 60 पूछ रहा है डेफेमेशन क्या है। डेफेमेशन क्या सिविल रॉन्ग है, क्राइम है, civil wrong as well as crime है, या नन ऑफ दीज। तो भैया डेफेमेशन मानहानि civil wrong as well as crime है, तो option number C is right मेरे डियर मित्रों। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर 61 पे आइए। An agreement to keep the offer open for certain period of time cannot be cancelled before the expiry of that time period. अब ऑप्शन नंबर ए कह रहा है इसका कि it is made with the lawful objective, it is has sufficient consideration, it is provisionally accepted, it has been accepted with the condition subsequent. तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका राइट कि इट हैज सफिशिएंट कंसिडरेशन। अब क्वेश्चन नंबर 62 पे आइए। 62 पूछ रहा है insurance covers and railway carriage receipts are example of standard form contracts, provisional contracts, counter proposal, letter of intent. 62 का आंसर होगा क्या करेक्ट इसमें? ए करेक्ट होगा, स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 63 पे, a clause is a loan agreement permitting the financer to seize the finance vehicle is in the event of, uh, default in the payment would be amount to. अगर व्हीकल छीनते हो तो क्या होता है? 63 पे आइए। Void agreement due to unequal bargaining power, unlawful agreement due to coercion, voidable agreement due to fraud, void agreement due to mistake. तो इसमें जो आंसर होएगा 63 का ए करेक्ट होगा, void agreement due to unequal bargaining power, option number A सही है इसका। अब 64 पे आइए मित्रों, Accord and satisfaction are terms related to performance of contract, impossibility of performance of contract, breach of contract या contingent contract. 64 का जो आंसर होगा इसमें ए और सी सही होगा। जो इसमें दे रखा हुआ है वो ऑप्शन 3 दे रखे हैं, लेकिन ए और सी सही होगा। यहाँ पे ए भी सही है और सी भी सही है, ठीक है। तो आपका ए भी सही है, सी भी सही है, 100% मैं पूरे दावे के साथ बता रहा हूँ। Performance of contract, impossibility of performance of contract. तो 64 का जो आपका ए और सी ऑप्शन एकदम सही है, ठीक है। तो A and C both are correct in this. अब अगले क्वेश्चन पे आइए। There is no reason why compensation for non pecuniary damage should not be allowed. There this was held, this was held by House of Lord in case of Bills versus SC Thames, Regional Health Authority, Hayes versus Dodd, Parley versus Skinner, McMahon versus Field. तो 65 का जो आंसर आपका करेक्ट होगा वो सी करेक्ट होगा। C is the right ticket. Now come to the question number 66. Question number 66 से पूछ रहा है, a loan giver, loan given to the son at the instance of his father who executed all the essential documents is enforceable against father because it is sufficient consider, it has sufficient consideration, या consideration was provided by father, it was done at the desire of the promisor, it was done at the request of the promisor. ये इसमें होगा consideration was provided by father, तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट होने वाला है। ऑप्शन नंबर 2 में क्या-क्या दे रखा हुआ है देख लीजिए, 1 2 3 पॉइंट्स, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होने वाला है, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Surety has following right against the creditor, right to securities, right to share reduction, right to set off, right to subrogation, subrogation. 67 का ए ऑप्शन करेक्ट होगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों, ठीक है, A option is right for this.
अब हम लोग 68 पे आते हैं। 68 ये पूछ रहा है, A tells B that he will pay him rupees 1000 when he turns 30. It is contingent contract. तो 68 का ऑप्शन नंबर ए होगा, येस। ठीक है, ज़्यादा डिस्कशन नहीं, पढ़ लेना एक्सप्लेनेशन। अब 69 पे आइए, एक पेज दो बार हो गया था। 69 पे आइए। 69 कह रहा है कि 69 पूछ रहा है, A orders a pizza from Domino's. The Domino delivery person accidentally drives to C. C eats it. C is C obliged to pay for Domino's pizza? बताइए। 69, 69 का सी ऑप्शन करेक्ट होगा, यस, सी पैसा देगा क्योंकि C ate pizza knowing that he hadn't ordered and having it. ठीक, तो ही विल बी पेइंग, तो सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर 70 पे। A contract with B pay him large sum of money when he marries C. B married D instead. How ask for money? Is it contract now void? 70. 70 का ए ऑप्शन करेक्ट होगा, ये ए ऑप्शन करेक्ट होगा, the contract is void as B marries someone else. ठीक, 71 पे आइए। 71 कह रहा है a contract with or by minor is, contract with or by minor is valid contract, void contract, voidable contract या voidable at option of either party. तो 71 का ऑप्शन बी होगा, void contract, क्योंकि माइनर कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते हैं। An acceptance can be revoked, इसमें क्या ऑप्शन करेक्ट होगा? 72 में ए ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, इसको टिक कर लो, नो डिस्कशंस ऑन दिस। उसके बाद आइए सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन पे। सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन कह रहा है an agreement not raise the play of limitation is void and binding, void and voidable या इलीगल। सेवेंटी थर्ड का जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, वॉइड। अब सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन पे आइए। सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है if the time is not essence of the contract, the failure to perform the contract by specified time, the contract void, voidable at the instance of promise remains valid, but promisee can claim compensation for the losses suffered by him by such failure, remains valid and can be performed at any subsequent time without the promisor being liable for the loss suffered by the promisee. Question number seventy fourth का जो आंसर होने वाला है वो सी होगा। ठीक है, C is the right answer for this ticket.
अब क्वेश्चन नंबर 75 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है the damages under section 73 of Indian Contract Act are liquidated, compensatory, penal, none of above. 75 का ऑप्शन नंबर ये होगा कि liquidated damages, A option correct होगा। विच ऑफ द, अब अगले क्वेश्चन पे आइए। Which of the following statement is correct in Indian context? Past consideration is no consideration, consideration can be past, present or future, consideration can only be present, consideration can only be present and future. तो 76 का ऑप्शन होगा बी ऑप्शन करेक्ट होगा, consideration can be past, present और फ्यूचर। अब उसके बाद आइए क्वेश्चन नंबर 77 का क्या ऑप्शन करेक्ट होगा। In the Indian conflict context, an agreement is restrained for trade is valid if it is it relates to sale of goodwill, mutual adjustment, business of contingency, option number D. 77 का ऑप्शन होगा A correct, sale of goodwill. ठीक, अब क्वेश्चन नंबर 78 पे आओ दोस्तों। 78 कह रहा है where the proposal and acceptance is through letters, the contract is made at the place where the letter of acceptance is posted, at the place where the acceptance is received, at the place at which the acceptance is addressed, all of above. 78 का ऑप्शन होगा ए ऑप्शन करेक्ट होगा, at the place where letter is accepted and posted. 79th का क्वेश्चन है section 73 of Indian Contract Act incorporates rules for from which of the following cases? East Ham BC versus Burnett Sunley and Sons Limited and Shearson Lehman Button INC versus McLean Waston and Company Limited, Harley versus Barksdale, Fish versus Kempton. तो सेवेंटी नाइन्थ का जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा, हार्ले वर्सेस बैक्सडेल। 80 क्वेश्चन पे आइए, एट्टीएथ क्वेश्चन पे आइए। The term conscious ad idem means general consequences, reaching an agreement, meeting mind upon the same thing in the same sense. 80 का ऑप्शन क्या करेक्ट होने वाला है? 80 का ऑप्शन करेक्ट होगा C, meeting minds upon the same thing in the same sense. अब आप अगले क्वेश्चन पे आइए, 81, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, पढ़ लेना, मैं इसका आपको राइट आंसर अभी तुरंत बता दे रहा हूँ। राइट आंसर इसका ये होने वाला है, इस 85 का जो है, एट्टी, 82 का जो राइट आंसर होगा वो होने वाला है ए।